Hello everyone, welcome to my YouTube channel Exam Study Zone. आज की इस वीडियो में मैं बात करने वाली हूँ Inequality के बारे में। जो लोग कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स की प्रिपरेशन कर रहे होंगे उन्हें पता होगा Inequality के बारे में, या जो reasoning होता है उसमें इस तरीके के questions पूछे जाते हैं जिनमें कि ये ऐसे questions पूछे जाते हैं जैसे कि Inequality में इस टाइप के questions आते हैं कि ए इज़ ग्रेटर देन और लेस देन बी या A is equal to B. तो इस टाइप के जो questions होते हैं ना वो आते हैं Inequality में। तो कभी-कभी कुछ questions ऐसे पूछे जाते हैं जिनमें केवल साइन बना दिया जाता है, Inequality के साइंस जो होते हैं ना वो बना दिए जाते हैं। तो वो साइन का मतलब क्या होता है अगर आपको नहीं पता होगा तो आप वो क्वेश्चन solve नहीं कर पाएंगे। तो इस वीडियो में मैं आपको यही बताने वाली हूँ
कि इन Symbols का मतलब क्या होता है, आप इनको कैसे समझ सकते हैं,
जिससे कि आप इस टाइप के questions को बहुत ही ईजी वे में solve कर सकते हैं। तो लास्ट तक वीडियो को ज़रूर देखिएगा। तो चलिए स्टार्ट कर लेते हैं आज की इस वीडियो को।
तो जैसा कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं कुछ कंडीशंस लिखी हुई हैं और उन कंडीशंस के अकॉर्डिंग जो सिंबल है वो यहाँ पर लिखे हुए हैं। तो अगर हमें केवल इन Symbols के फॉर्म में questions पूछा जाए, इस तरीके से पूरा थ्योरी वाइज ना लिखा जाए, तो भी हमें पता होना चाहिए कि Symbols का मतलब क्या है और क्वेश्चन हमसे क्या पूछ रहा है, जिससे कि हम इसको ईजिली solve कर पाएंगे। तो चलिए जान लेते हैं। तो फर्स्ट कंडीशन देख लेते हैं, A is not smaller than B। मतलब यहाँ पर ये बोला जा रहा है कि ए बी से छोटा नहीं है। अगर ए बी से छोटा नहीं है इट मीन्स कि या तो ए बी से बड़ा है या तो ए बी के बराबर है, बट ए बी से छोटा नहीं है। तो इस केस में क्या हो जाएगा, जैसे यहाँ पर देख लीजिए ए बी, तो ए बी से छोटा नहीं है मतलब या तो बड़ा होगा तो ये साइन बना लिया हमने, या तो इक्वल होगा तो ये साइन बना दिया। ठीक है, तो इस सिंबल का मतलब क्या हो गया कि अगर इस तरीके का सिंबल है तो इसका मतलब है कि या तो ए बी से बड़ा है या तो इक्वल है, पर ए बी से छोटा नहीं है। अब देख लेते हैं सेकेंड कंडीशन। सेकेंड कंडीशन में कहा जा रहा है कि A is not greater than B। It means कि जो ए है वो या तो बी से छोटा है या तो बराबर है, बट बड़ा नहीं है। तो इसका जो सिंबल होगा वो क्या हो जाएगा, इस तरीके से, मतलब ये कि या तो बी बड़ा है ए से या फिर ए और बी दोनों इक्वल हैं। तो अगर इस तरीके की कोई सिचुएशन है, कंडीशन आपको दी गई है, तो इसके लिए ये सिंबल यूज़ किया जाएगा। नेक्स्ट कंडीशन है A is neither smaller than nor equal to B। It means कि जो ए है वो बी से ना ही छोटा है और ना ही इक्वल है। मतलब ये कि ए इक्वल टू बी तो है ही नहीं, तो ये कंडीशन तो यहाँ पे होगा ही नहीं। और कह रहे हैं कि ए छोटा भी नहीं है बी से, इट मीन्स कि ए ग्रेटर देन बी, ये सिचुएशन है यहाँ पर, यानी कि ए बी से बड़ा है, तो ये सिंबल का यूज़ किया जाएगा।
तो आप नेक्स्ट कंडीशन देख लेते हैं। A is neither greater than nor equal to B. It means कि ए बी से ना ही बड़ा है और ना ही इक्वल है, यानी यहाँ पर क्या हो गया, बी बड़ा है इससे। ठीक है, समझ में आ ही गया होगा, जैसे कि इससे पहले का था सेम यही है। यहाँ पर A is less than B है और इससे पहले की कंडीशन में A is greater than B था।
तो फ्रेंड्स, जैसा कि आपने देखा कि इससे पहले की जो कंडीशन थी उसमें भी हमसे डायरेक्टली नहीं कहा गया था कि A is greater than B, या इस वाली कंडीशन में भी हमसे डायरेक्टली नहीं कहा गया कि A is smaller than B। घुमाकर स्टेटमेंट पूछा गया, घुमाकर क्वेश्चन पूछा गया, तो वो समझना ज़रूरी होता है। आपसे डायरेक्टली नहीं पूछा जाएगा। इसी तरीके से घुमाकर क्वेश्चंस आएंगे तो आपको पता होना चाहिए कि स्टेटमेंट का मतलब क्या है, इस स्टेटमेंट में हमें कौन सा सिंबल यूज़ करना है, या फिर सिंबल देकर क्वेश्चन पूछा गया है तो सिंबल का क्या मतलब है। तो दोनों ही केसेस में हमें पता होना चाहिए कि चाहे सिंबल हो चाहे स्टेटमेंट हो, वो हमसे क्या पूछ रहा है, तभी आप इजीली क्वेश्चंस को solve कर पाएंगे।
लास्ट कंडीशन देख लेते हैं। A is neither greater than nor smaller than B, मतलब कि जो ए है ना ही बड़ा है बी से ना ही छोटा है, तो इसका मतलब हो गया ए इक्वल्स टू बी, यानी कि ए और बी दोनों आपस में इक्वल हैं। तो हमने इक्वल का साइन यहाँ पर यूज़ किया है। तो आपको समझ में आ गया होगा कि ये जो Symbols बने हुए हैं इनका क्या मतलब होता है, Symbols क्या कहना चाह रहा है ये भी पता होना चाहिए, और साथ में जो स्टेटमेंट होते हैं इस तरीके के उनको भी समझना ज़रूरी होता है, तभी आप Inequality के questions ईजिली solve कर पाएंगे। तो अगर आपको ये वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करना मत भूलिएगा और चैनल को ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिए, जिससे इसी तरीके की वीडियोस आपको आगे भी मिलती रहें। Thanks for watching friends and have a good day.